Hello everyone, welcome to exam forum. Exam forum के आज इस वीडियो में हम शुरू करेंगे monthly top 200 current affairs का के अप्रैल महीने का Part-2, क्योंकि इससे पहले हमारा Part-1 आ चुका है। अगर आप Part-1 नहीं देखें तो इसको जरूर देखिएगा, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसको अभी तक टोटल 75,000 लोग देख चुके हैं। अब Part-1 में जो क्वेश्चन थे वो थे 1 अप्रैल से 15 अप्रैल तक, और Part-2 में जो क्वेश्चन होंगे वो होंगे 16 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल तक। और इसमें अगर संख्या की बात की जाए तो क्वेश्चन है 60 से 65, लेकिन हर क्वेश्चन में मैं 2 से 3 क्वेश्चन कवर किया हूं, तो टोटल क्वेश्चन आपको 100 से ज़्यादा मिलेंगे। और ये जो मंथली वीडियो हमारा होता है कंप्लीट रिविजन वीडियो होता है। अगर आप इसको अच्छी तरीके से देख लेते हैं तो उसके बाद कोई भी एग्जाम देने जाएँ आपको 90 टू 95% जो क्वेश्चन है हर महीना के इसी वीडियो से मिलने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इसके अलावा मैं पिछले 6 महीने की करंट अफेयर की पीडीएफ बनाया हुआ जो जिस हुआ हूँ, जिसमें टोटल क्वेश्चन 300 हैं और ये सभी क्वेश्चन नवंबर 2018 से लेकर 30 अप्रैल 2019 तक हैं, यानी कि मैं पिछले 6 महीना के हर महीने से 50 क्वेश्चन कवर किया हूं। इस पीडीएफ में टोटल क्वेश्चन है 300। तो अगर आप इस पीडीएफ को खरीदना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से खरीद सकते हैं। अगर आप ये पीडीएफ खरीद चुके हैं या फिर खरीदना चाहते हैं, इसके बाद कोई भी प्रॉब्लम आता है या समस्या आता है, आपका पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो रहा, तो आप हमको इस WhatsApp नंबर पे या फिर इस मेल आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये जो पीडीएफ है सभी एग्जाम, चाहे बैंक हो, एसएससी हो, रेलवे हो या इंश्योरेंस हो या फिर किसी भी स्टेट का एग्जाम हो, सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में गूगल ने किस देश में अपने पहले अफ्रीकी एआई लैब केंद्र को खोला है? तो गूगल कंपनी ने अफ्रीका महाद्वीप में अपना पहला जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी लैब खोला है वो खेल खोला है घाना देश में, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अब आपको गूगल कंपनी से 2-3 क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला क्वेश्चन, गूगल ने अभी-अभी अपना पहला ड्रोन डिलीवरी सर्विस चालू किया है ऑस्ट्रेलिया में। इसके अलावा गूगल ने अपना नया क्लाउड प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जिसका नाम है एथोन्स। और गूगल ने इंडिया के लिए जो बिजनेस हेड नियुक्त किया है उनका नाम है मयूरी कांगो। तो तीन क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। गूगल जो है अमेरिका की कंपनी, इसका मुख्यालय कैलिफोर्निया में है और इसके वर्तमान में जो सीईओ हैं वो एक भारतीय मूल के व्यक्ति हैं जिनका नाम है सुंदर पिचाई। गूगल कंपनी के दो लोग फाउंडर हैं, लैरी पेज और सर्जी ब्रिन। और गूगल कंपनी की जो पेरेंट कंपनी है उसका नाम है अल्फाबेट इंक। तो ये तीन क्वेश्चन आपको यहाँ से पता होना चाहिए। इसके अलावा जो घाना देश है ये अफ्रीका महाद्वीप का देश है। घाना की राजधानी है अकरा और यहाँ की मुद्रा है घानानियन चेंदी। इसके अलावा अफ्रीका महाद्वीप का एक देश और आपको याद रखना है मोजाम्बिक। मोजाम्बिक देश में अभी अभी एक इडाइस नामक साइक्लोन आया था जिसकी वजह से पूरा देश जो है मोजाम्बिक तहस नहस हो गया है। और भारत में भी एक फोनी नाम का चक्रवात आया है जो कि उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश तीन राज्यों में आया हुआ। तो ये दो चक्रवात आपको याद रखना है, तूफान फोनी जो कि भारत में आया है, इडाई साइक्लोन जो कि मोजाम्बिक देश में आया है। तो इतने क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, किसे street child cricket world cup में टीम इंडिया की सद्भावना दूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है मिताली राज। मिताली राज जो है राजस्थान राज्य से हैं और भारतीय क्रिकेट टीम की महिला टीम की टी ट्वेंटी और ओडीआई फॉर्मेट की, सॉरी वनडे वनडे और टेस्ट फॉर्मेट की कैप्टन है और जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट की कैप्टन है वो है पंजाब की हरमनप्रीत कौर। तो इनको बनाया गया है 2019 में होने वाले street child cricket world cup का सद्भावना दूत भारत की तरफ से। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। और जो स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट वर्ल्ड खेला जाएगा ये खेला जाएगा इंग्लैंड और वेल्स में, और इंग्लैंड वेल्स में ही 2019 का क्रिकेट वर्ल्ड कप भी खेला जाएगा। और जो इंग्लैंड और वेल्स है ये दोनों शहर पड़ते हैं यूनाइटेड किंगडम में। यूनाइटेड किंगडम की राजधानी है लंदन और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है थेरेसा मे। यूनाइटेड किंगडम की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग। यूनाइटेड किंगडम जो है ये चार देशों को मिला के कहा जाता है। ये कौन से चार देश हैं? इंग्लैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स। इंग्लैंड की राजधानी है लंदन, नॉर्दर्न आयरलैंड की राजधानी है बेलफास्ट, स्कॉटलैंड की राजधानी एडिनबर्ग और वेल्स की राजधानी है कार्डिफ। नॉर्दर्न आयरलैंड जो है ये यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है और एक जो अलग देश है जिसका नाम है आयरलैंड, तो आयरलैंड एक अलग स्वतंत्र देश है, इसकी राजधानी है डबलिन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, Bharti Airtel and FICCI ladies organisation ने महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका नाम है माई सर्किल, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। इसकी सहायता से क्या होगा, जो माई सर्किल ऐप है इसकी सहायता से कोई भी महिला अगर आ, किसी संकट में है तो इस ऐप के सहायता से पाँच से छः लोगों को वो सौ एस एम एस अलर्ट भेज सकती है। और ये अभी तक हिंदी और अंग्रेजी के साथ साथ तेरह भाषाओं में उपलब्ध है और इसका मेन मकसद है महिलाओं को सशक्त और संकट के समय उनकी स्थिति से बाहर निकालना। जो भारती एयरटेल कंपनी है उसके सीईओ हैं गोपाल विट्टल, इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। इसके अलावा जो फिक्की है, फिक्की का पूरा नाम है federation of Indian chambers of commerce and industry. ये भारत में जितनी भी इंडस्ट्री हैं उनका एक फोरम है और इस, इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली में है। अब मैं आपको तीन चार ऐप बताता हूं जो कि आपको याद रखना अप्रैल महीने में लॉन्च किए गए। सीआरपीएफ वीर परिवार ऐप लॉन्च किया गया सीआरपीएफ लोगों के लिए। इन्फी ऐप लॉन्च किया गया इन्फोसिस कंपनी द्वारा इंजीनियरिंग छात्रों के लिए। सीबीएसई द्वारा शिक्षा वाणी ऐप लॉन्च किया गया है। गूगल द्वारा द्वारा बोलो लर्निंग ऐप लॉन्च किया गया है और गुजरात सरकार द्वारा स्कूली छात्रों के लिए कॉन्कर एग्जाम बी वॉरियर नामक ऐप लॉन्च किया गया है। इसके अलावा चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की संपूर्ण निगरानी के लिए सी विगिल नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। और व्हाट्सएप कंपनी ने जो फेक न्यूज होता है इससे लड़ने के लिए टिप लाइन फीचर लॉन्च किया। तो इतने क्वेश्चन आपको यहाँ से याद रखने हैं और ये सभी अप्रैल महीना में लॉन्च किए गए मोबाइल ऐप हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में फिलिस्तीन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो फिलिस्तीन के जो नए प्रधानमंत्री बने उनका नाम है मोहम्मद सतैया, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। फिलिस्तीन जो देश है ये इजराइल के अंतर्गत अंतर्गत आता है, यानी कि फिलिस्तीन का जो पूरा हिस्सा है वो इजराइल देश ने ऑक्यूपाइड करके रखा है। फिलिस्तीन के अंतर्गत West Bank, Gaza Strip, Jerusalem, ये तीन जगहों के नाम आते हैं। फिलिस्तीन देश को का पूरा नाम है स्टेट ऑफ फिलिस्तीन और इसको यूनाइटेड नेशंस के अंतर्गत एक देश का दर्जा नहीं प्राप्त है। यूनाइटेड नेशंस में स्टेट ऑफ फिलिस्तीन को एक ऑब्जर्वर स्टेट के अंतर्गत रखा गया है। स्टेट ऑफ फिलिस्तीन की राजधानी जो है, पॉलिटिकल राजधानी है जेरूसलम, ये इसको कहते हैं, लेकिन जेरूसलम जो है इजराइल अपनी राजधानी मानता है। और फिलिस्तीन देश की जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर है, यानी कि जहाँ से पूरा इनका एडमिनिस्ट्रेशन गवर्न होता है, वो है रमल्ला। तो इतना क्वेश्चन आपको याद रखना है। और स्टेट ऑफ फिलिस्तीन जो है ये पूरा इजराइल के अंतर्गत आता है। और स्टेट ऑफ फिलिस्तीन को फिलीपींस से कंफ्यूज मत करना, फिलीपींस एक अलग देश है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है रोड्रिगो दुतर्ते और फिलीपींस की राजधानी है मनीला। अगला क्वेश्चन अब देखते हैं, हम बताते हैं आपको चार पांच प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति जो कि अप्रैल महीना में किसी भी देश के बने। तो हैती जो एक कैरेबियन देश है, यहाँ के नए प्रधानमंत्री बने, जिनमें से लेपिन अल्जीरिया देश के नए राष्ट्रपति बने हैं। अब्देल कदार वेसला स्लोवाकिया देश की पहली राष्ट्रपति महिला बनी जुजाना कैपिटोवा। इजराइल के नए प्रधानमंत्री जो कि पांचवी बार बने हैं, ये बने बेंजामिन नेतन्याहू। तो ये अप्रैल महीना में इतने किसी देश के नए प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति बने हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, दुनिया के सबसे बड़े आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी पर आधारित शिखर सम्मेलन किस देश में होगा या इसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो दुनिया के सबसे बड़े आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का जो शिखर सम्मेलन होगा वो होगा यूएई में, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। यूएई का पूरा नाम है यूनाइटेड अरब अमीरात। ये टोटल सात इमीरेट को मिला के कहा जाता है। कैसे, कौन कौन सी? अबू धाबी हुआ, दुबई हुआ, शारजाह हुआ, इस प्रकार सात एमिरेट को मिला के कहा जाता है यूएई। यूएई की राजधानी है अबू धाबी और यहाँ जो मुद्रा चलती है उसका नाम है दिरहम। अब आपको यूएई से तीन चार क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला, यूएई की राजधानी अबू धाबी ने हिंदी को तीसरी ऑफिशियल कोर्ट भाषा बनाया है। इससे पहले अबू धाबी की जो कोर्ट भाषा थी वो थी अरबी और इंग्लिश। अब इन्होंने हिंदी को तीसरी ऑफिशियल कोर्ट भाषा बनाया है। इसके अलावा अबू धाबी में ही 2019 के special Olympic world summer games खेले गए। इसके अलावा जो गल्फ कंट्रीज हैं तो गल्फ, पूरे गल्फ कंट्रीज में पहला हिंदू मंदिर जो बना है ये बना है यूएई की राजधानी अबू धाबी में। इसके अलावा यूएई का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जिसका नाम है जायद मेडल, ये दिया जाएगा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। तो इतने क्वेश्चन आपको यूएई से पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, पेरिस मैराथन का फोर्टी थ्रीवां जो तैंतालीसवां संस्करण है इसको किसने जीत लिया है? तो इसको गिलेट बुरका ने महिलाओं में, अब्राहम मिलाव ने पुरुषों में जीत लिया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी, गिलेट बुरका और अब्राहम मिलाव ये जो दोनों खिलाड़ी हैं इथोपिया देश के हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। अगला, इथोपिया देश से एक और नाम आपको याद रखना है, इथोपिया जो डब्ल्यू एच ओ है, W H O World Health Organization, इसके जो हेड हैं जिनका नाम है टेड्रस आधानोम, तो टेड्रस आधानोम भी इथोपिया देश के हैं। अगला क्वेश्चन, हाँ, इथोपिया की राजधानी है आदिस अबाबा। इथोपिया की जो मुद्रा है उसका नाम है इथोपियन बिर। और ये जो प्रतियोगिता थी जिसका नाम था पेरिस मैराथन, तो पेरिस जो है ये फ्रांस की राजधानी है। और पेरिस से आपको तीन चार क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला, पेरिस जो है फ्रांस की राजधानी है और पेरिस में एक संस्था है जिसका नाम है F A T F. F A T F का पूरा नाम है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट में डाल दिया है और भारत एफ ए टी एफ से कह रहा है कि आप इसको ब्लैक लिस्ट यानी कि काली सूची में डाल दीजिए, क्योंकि पाकिस्तान टेररिज्म आतंकवाद को बढ़ावा दे रहा है और उसको फंडिंग कर रहा है। इसके अलावा पेरिस से पहला क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि 2020 में जो पेरिस में बुक मेला लगेगा, पुस्तक मेला लगेगा, उसमें भारत मुख्य अतिथि के तौर पे बुलाया गया। इसके अलावा 2024 का जो समर ओलंपिक गेम्स हैं ये फ्रांस की राजधानी पेरिस में खेले जाएंगे खेले जाएंगे और फाइनेंशियल एक्शन टास्क के बारे में मैं बता ही चुका हूँ। इसके अलावा पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय है। यूनेस्को का पूरा नाम है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. इसका मुख्यालय भी फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। और इन यूनेस्को की जो वर्तमान में हेड हैं उनका नाम है एंड्रा एजोले। तो इतने क्वेश्चन आपको पेरिस से पता होने चाहिए और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, किस डिजिटल पेमेंट कंपनी ने यूएस आधारित फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी फर्म बीमो को खरीद लिया है? तो इसको खरीद लिया है पे you company ने, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। फोन पे एक भारतीय फाइनेंशियल कंपनी है, ये फ्लिपकार्ट की कंपनी है। पेटीएम का मुख्यालय नोएडा में है और पेटीएम के फाउंडर हैं विजय शेखर शर्मा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, सिंगापुर बैडमिंटन ओपन 2019 को किसने जीत लिया है? तो यहाँ से आपको दो नाम याद रखना। पहला पुरुषों में जीत लिया है केंटो मोमोटा ने, जो कि जापान देश के हैं, और महिलाओं में जीता है ताई जुंग इंग, जो कि ताइवान देश की हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। यहाँ पे मैंने लिख भी रखा है। इसके अलावा एक और नाम आपको याद रखना, मलेशिया बैडमिंटन ओपन। तो मलेशिया बैडमिंटन ओपन 2019 को में जो जीता है वो लिन डैन ने जीत लिया है। लिन डैन जो है ये चाइना के खिलाड़ी हैं और महिलाओं में मलेशिया बैडमिंटन ओपन 2019 को जीत लिया ताई जू इंग, जो कि ताइवान की खिलाड़ी हैं, और इन्होंने ही सिंगापुर ओपन भी जीत लिया है। तो ये दो क्वेश्चन आपको याद रखना है, सिंगापुर बैडमिंटन ओपन 2019 केंटो मोमोटा जो कि जापान के हैं, ताई जू इंग जो कि ताइवान की हैं महिलाओं में, और मलेशिया बैडमिंटन ओपन 2019 लिन डैन जो कि चाइना के हैं, ताई जू इंग जो कि ताइवान के हैं। तो दो आपको बैडमिंटन ओपन याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, हाल ही में हिमाचल प्रदेश हिमाचल दिवस कब मनाया गया? तो हिमाचल दिवस जो है हिमाचल प्रदेश में मनाया जाता है और ये मनाया जाता है प्रतिवर्ष 15 अप्रैल को, क्योंकि 15 अप्रैल को हिमाचल देश का गठन हुआ था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। अब आपको मैं बताता हूँ जितने भी अप्रैल महीना में दिवस मनाए गए। तो सबसे पहला एक अप्रैल को उड़ीसा दिवस और उसको उत्कल दिवस के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए उत्कल दिवस कब मनाया जाता है, तो उत्तर होगा एक अप्रैल को। तीस मार्च को मनाया गया था राजस्थान दिवस और बाईस मार्च को मनाया गया बिहार दिवस और एक मई को मनाया गया है गुजरात और महाराष्ट्र दिवस। तो चार पांच दिवस आपको याद रखना है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश से आपको तीन चार क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला, हिमाचल प्रदेश में एक जगह है जिसका नाम है तासी गैंग। तो तासी गैंग जो जगह है पूरी दुनिया का सबसे ऊंचा पोलिंग स्टेशन बना है। ये अभी अभी इसका नाम आया था Guinness book of world record में। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश ने अपनी सेकेंड ऑफिशियल भाषा जो है संस्कृत को बनाया है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में एक योजना चलाई गई है जिसका नाम है मेधा प्रोत्साहन योजना। इसके तहत जो मेधावी छात्र होंगे उनको कोचिंग के लिए एक लाख रुपया पुरस्कार दिया जाएगा। तो मेधा प्रोत्साहन योजना जो है ये हिमाचल प्रदेश द्वारा चलाई गई है। इसके अलावा जो toll free emergency pan India number है 112, तो 112 को पूरे देश में सबसे पहले लॉन्च करने वाला जो राज्य है वो है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की दो राजधानियां हैं, पहला समर की शिमला और दूसरा श्री विंटर की धर्मशाला। तो ये दो राजधानियां आपको याद रखना है। हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है जयराम ठाकुर, जो कि भारतीय जनता पार्टी से हैं, और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है आचार्य देवव्रत। तो आपको इतने क्वेश्चन हिमाचल प्रदेश से याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, हाल ही में बिहू महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो बिहू महोत्सव जो है ये सबसे फेमस महोत्सव है असम राज्य का, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए।
और असम राज्य में बिहू के नाम से क्लासिकल डांस भी होता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए बिहू किस राज्य का नृत्य है या फिर बिहू किस राज्य का महोत्सव है, तो उत्तर होगा असम। इसके अलावा दो तीन त्यौहार और आपको याद रखना, पोंगल महोत्सव जो है तमिलनाडु में मनाया जाता है, ओनम महोत्सव केरल में मनाया जाता है, हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया जाता है। अब आपको असम से तीन चार क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला, इलेक्शन कमीशन ने असम राज्य में आई हेल्प नामक इनिशिएटिव लॉन्च किया है डिजिटल इलेक्ट्रो डिजिटल इलेक्टोरल को बढ़ावा देने के लिए। तो आई हेल्प जो इनिशिएटिव है, पहल है, इसको लॉन्च किया गया है असम राज्य में। इसके अलावा असम राज्य में ही दिव्यांग लोगों के लिए गुवाहाटी में इलेक्शन कमीशन ने एनाजोरी नाम का एक पहल लॉन्च किया है। और असम राज्य ने किसानों को नई नई टेक्नोलॉजी बताने के लिए धान के लिए राइस नॉलेज बैंक एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। और असम राज्य ने एक योजना चलाई है जिसका नाम है अरुंधति योजना। और अरुंधति योजना के तहत जो वहाँ की गरीब बच्चियाँ होंगी, अगर उनकी शादी हो रही है तो उनकी शादी में सोना दिया जाएगा। तो इतने क्वेश्चन आपको याद रखना, अरुंधति योजना, rice knowledge bank, Enajori scheme, I help, ये सभी चलाई गई हैं असम राज्य में। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जो योजना है आपको याद रखना है प्रणाम स्कीम। प्रणाम स्कीम जो है ये असम राज्य द्वारा चलाई गई है और ये ऐसी योजना चलाने वाला भारत का पहला राज्य है। प्रणाम का पूरा नाम है parental responsibility norms for accountability monitoring act. इस योजना के तहत क्या होगा आपको पता होना चाहिए। अगर कोई भी असम राज्य का सरकारी कर्मचारी है, वो अपने बूढ़े माता-पिता को किसी भी प्रकार का फाइनेंशियल कष्ट प्रोवाइड दे रहा है, तो असम सरकार जो है उस कर्मचारी के जो मासिक वेतन होगा उससे कुछ पैसा काट लेगी। तो ये प्रणाम स्कीम जो है असम राज्य द्वारा चलाई गई है। असम राज्य की राजधानी है दिसपुर। असम राज्य के जो गवर्नर हैं उनका नाम है जगदीश मुखी। असम राज्य के जो मुख्यमंत्री उनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल। अब आपको तीन चार असम राज्य से राष्ट्रीय पार्क यानी कि नेशनल पार्क पता होना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में पूछा जाता है काजीरंगा नेशनल पार्क। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि काजीरंगा नेशनल पार्क किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है, तो पूरी दुनिया में काजीरंगा नेशनल पार्क एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा Dibru Saikhowa national park, Nameri national park, Orang national park, Manas wild life sanctuary, ये सभी असम राज्य के नेशनल पार्क हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत का पहला विदेशी पक्षी पार्क कहाँ शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है मुंबई, महाराष्ट्र में। इसमें क्या होगा, इसमें 500 से अधिक विदेशी पक्षियों को रखा गया है और 200 से अधिक विदेशी पेड़ पौधों को लगाया गया है। और ये ऐसा पार्क बनने वाला भारत का पहला बार पार्क बना जो कि मुंबई महाराष्ट्र में खुला है। इसके अलावा एक और आपको पार्क याद रखना, ओटर पार्क। अभी अभी चुनाव आयोग ने मतदाताओं को जागरूक बनाने के लिए एक प-, न-, नई पहल की है जिसका नाम है वोटर पार्क। और ये वोटर पार्क जो है ये खुला है गुरुग्राम हरियाणा में। तो आपको बस इतना याद रखना है, वोटर पार्क जो है चुनाव आयोग द्वारा बनाया गया है गुरुग्राम में मतदाताओं को जागरूक बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, दुनिया की पहली सशस्त्र उभयचर ड्रोन बोट का सफलतापूर्वक परीक्षण किस देश ने किया? तो उभयचर ड्रोन का मतलब है ये जो ड-, बोट है जल में भी चल सकेगी और पृथ्वी भी, पृथ्वी पर भी चल सकेगी। तो इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया चीन देश ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ए, चीन। ये आप जो देख रहे हैं फिगर, ये है उभयचर ड्रोन, ये पानी में भी चल सकेगी और पृथ्वी पे भी चल सकेगी। अगर दूसरा क्वेश्चन यहाँ से आपको ये याद रखना है, जो ये उभयचर ड्रोन चीन द्वारा लॉन्च की गई, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम रखा गया है मरीन लिजार्ड। अब आपको चीन से 3-4 क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला, 2022 में जो विंटर शीतकालीन ओलंपिक खेल खेले जाएंगे वो खेले जाएंगे चीन की राजधानी बीजिंग में। और 2022 के जो एशियन गेम्स हैं वो खेले जाएंगे चीन के हांगझाऊ प्रांत में। और 2019 का जो एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप है ये खेला गया चीन के वुहान शहर में। और 2019 का एशियन रेसलिंग, रेसलिंग यानी कि कुश्ती चैंपियनशिप है ये भी खेला गया चीन के जियान प्रांत में। इसके अलावा अभी अभी चीन में बेल्ट एंड रोड फोरम जो है इसका दूसरा स, स, जो समिट है चीन की राजधानी बीजिंग में आयोजित किया गया। चीन की राजधानी है बीजिंग और यहाँ जो मुद्रा चलती है उसका नाम है रेननबी। और एक और मुद्रा नाम का याद रखना आपको जिसका नाम है युआन। तो युआन जैसे भारत में रुपया और पैसा उसकी छोटी यूनिट है, इसी प्रकार अमेरिका में जो मुद्रा चलती है उसका नाम है रेननबी और इसकी छोटी मुद्रा जो है यूनिट उसका नाम है युआन। चाइना के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है शी जिनपिंग और इनका जो कार्यकाल है वो है अनंत काल, यानी कि ये जब तक चाहें अपने पद पे बने रह सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, किस भारतीय खिलाड़ी ने डच इंटरनेशनल बैडमिंटन खिताब जीत लिया है? तो ये जीत लिया है एक भारतीय खिलाड़ी ने जिसका नाम है हर्षिल दानी, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, किस शहर के सभी पुलिस स्टेशनों में महिला पुलिस अधिकारियों के लिए सैनिटरी पैड मशीन लगाई गई है? तो ये लगाई गई है मुंबई के सभी थानों में, जहां पे जो महिलाएं पुलिस कर्मी हैं वो फ्री में सैनिटरी पैड पा सकेंगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, यूनेस्को गुइलेर्मो कानो प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2019 के लिए किसे चुना गया? तो ये दो लोगों को दिया गया, वा लोन को और काओ सो वो को। ये दोनों जो पत्रकार हैं म्यांमार देश के हैं और इन्होंने रोहिंग्या जो मुसलमान हैं म्यांमार में, वहाँ जो कत्ले आम हो रहा था उसी के खिलाफ अपने पेपर में लिखा था। ये रियूटर्स कंपनी है जो, अ, मैं, रियूटर्स जो न्यूज़पेपर है उसी के पत्रकार हैं, इसीलिए म्यांमार देश ने वालोन और क्वाओ सो ओ को जेल में डाल दिया था। तो इसीलिए इनको दिया गया है यूनेस्को गुइलर्मो कानो स्वतंत्रता पुरस्कार। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। जो यूनेस्को गुइलर्मो कानो प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार ये यूनेस्को संस्था द्वारा उस पत्रकार को दिया जाता है जो करेजियस पूर्ण साहस करके किसी भी चीज़ पे लेख लिखता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। आप देख पा रहे हैं ये म्यांमार की सरकार ने इनको जेल में डाल दिया था क्योंकि इन्होंने रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ जो अत्याचार हो रहा उसके खिलाफ लिखा था। इसी से मिलता जुलता एक और अवार्ड आपको याद रखना, इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट द्वारा world press freedom hero award जो दिया गया है ये दिया गया है पाकिस्तान के एक व्यक्ति जिनका नाम है सीरिल अल्मेडा। और ये जो सीरिल अल्मेडा हैं पाकिस्तान का एक न्यूज़पेपर है जिसका नाम है डॉन, और ये डॉन के पत, पत्रकार हैं। तो इन्होंने ये बताया था अपने डॉन पेपर में कि जो पाकिस्तान की आर्मी है उसका वहाँ के सिविलियन लोगों से कैसे संबंध है और कैसे काम करती है। तो इसको उजागर करने के लिए इनको 2019 का IPI world press freedom hero award दिया गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, और सीरिल अल्मीडा जो है पाकिस्तान देश के हैं। अब आपको एक रैंक याद रखना है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 जो रैंक आई है इसमें जो नंबर वन देश रहा वो रहा नॉर्वे, नंबर दो पे फिनलैंड, नंबर तीन पे स्वीडन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ए। आप कोई भी रैंक इंडेक्स याद कर रहे हैं तो वहाँ से आपको तीन क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला, उस इंडेक्स में नंबर वन देश कौन रहा, तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में नंबर वन देश रहा नॉर्वे। और उस रिपोर्ट में भारत की रैंकिंग क्या रही, तो भारत की रैंकिंग रही 140। और उस रिपोर्ट को जारी करने वाली संस्था कौन है, तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को जारी करने वाली जो संस्था है उसका नाम रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। और कुछ इंडेक्स जैसे विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, भुखमरी सूचकांक, करप्शन सूचकांक, इन सब में नीचे से जो पायदान पे होता उसका भी नाम पूछा जा सकता है। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में जो सबसे नीचे रहा 180 देशों में 180 नंबर पे वो है तुर्कमेनिस्तान, और 179 पे है नॉर्थ कोरिया। तो इसका मतलब यह है नॉर्थ कोरिया और तुर्कमेनिस्तान में जो प्रेस है यानी कि वहाँ के जो पत्रकार हैं, मीडिया है, टीवी है, उसको जो छूट है एकदम नहीं दी गई है। अगर वो कुछ भी लिखेंगे तो उनको जेल में डाल दिया जाएगा या फिर उनको सजा दिया जाएगा। तो भारत की जो इसमें रैंक है वो है 140। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, bus ticketing platform red bus ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो रेड बस ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है एम एस धोनी को, क्रिकेटर धोनी को, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी।
इसके अलावा अप्रैल महीना में जितने भी ब्रांड एम्बेसडर किसी कंपनी द्वारा या संस्था द्वारा बनाए गए, ये है पूरी लिस्ट, आपको याद रखना। चुनाव आयोग ने अपना गुडविल एम्बेसडर बनाया है ट्रांसजेंडर गौरी सामंत को मुंबई के लिए। फोन पे कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है एक्टर आमिर खान को। फैंटेसी स्पोर्ट प्लेटफॉर्म ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है क्रिकेटर मुरली कार्तिक को। नवरत्न कूल कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है वरुण धवन को। और यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है यूएनडीपी, ने अपना गुडविल एम्बेसडर बनाया है पद्मा लक्ष्मी को। तो ये हैं अप्रैल महीना के टोटल ब्रांड एम्बेसडर जो किसी भी कंपनी या संस्था द्वारा बनाए गए। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है एम एस धोनी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, होम एक्सपो इंडिया 2019 का आठवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो ये शुरू किया गया नोएडा उत्तर प्रदेश में, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, आंतरिक उद्देश्यों के लिए play blockchain platform learning coin किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो लर्निंग कॉइन जो ब्लॉकचेन है ये दो संस्थाओं द्वारा मिलकर आईएमएफ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक द्वारा मिलकर लॉन्च किया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। आईएमएफ और विश्व बैंक दोनों का मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में। और आईएमएफ की जो हेड सीईओ हैं उनका नाम है क्रिस्टीन लेगार्डे, जो कि फ्रांस देश से हैं। और वर्ल्ड बैंक के अभी अभी जो प्रेसिडेंट बने हैं उनका नाम है डेविड मालपास, और डेविड मालपास जो है ये अमेरिका देश से हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, हाल ही में विश्व धरोहर दिवस कब मनाया गया? तो जो विश्व धरोहर दिवस है ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 18 अप्रैल को, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। और ये मनाया जाता है यूनेस्को द्वारा। पूरी दुनिया में जो धरोहर हैं, यानी कि जो आ, पुरानी इमारतें हैं, उनके प्रति जागरूक बनाने के लिए ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 18 अप्रैल को। अब आपको याद रखना है, कोई भी अगर दिवस याद कर रहे हैं तो वहाँ से तीन क्वेश्चन पता होना चाहिए, होना चाहिए। पहला, वो दिवस कब मनाया गया, उसको किस संस्था द्वारा मनाया गया, उसका थीम क्या था। तो जो विश्व धरोहर दिवस है ये 18 अप्रैल को मनाया गया यूनेस्को द्वारा और इसका थीम था रूरल लैंडस्केप। इसके अलावा कुछ अन्य आपको अन्य दिवस आपको याद रखना अप्रैल महीना के। विश्व हीमोफीलिया दिवस 17 अप्रैल को मनाया जाता है प्रतिवर्ष और इस साल का थीम था reaching out the first step to care. और 10 अप्रैल को मनाया गया विश्व होम्योपैथी दिवस, 7 अप्रैल को मनाया गया विश्व स्वास्थ्य दिवस और 5 अप्रैल को मनाया गया राष्ट्रीय समुद्री दिवस। तो ये अप्रैल महीना के कुछ दिवस हैं जो कि आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, हाल ही में किस देश ने घोषणा की है कि वह 2020 में होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में मेजबानी करेगा? यानी कि जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है 2020 कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित किया जाएगा सऊदी अरेबिया में, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अगर क्वेश्चन पूछा जाए सऊदी अरेबिया में कहाँ, तो सऊदी अरेबिया की राजधानी रियाद में। ये तो बात हो गई दो हज़ार 20 की। अब आपको याद रखना है 2018, 19 और उसके बाद। तो 2018 में जो जी ट्वेंटी समिट हुई थी वो हुई थी अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयरस में। 2019 यानी कि इस साल में होगी जापान के शहर ओसाका में। 2020 में होगी सऊदी अरेबिया की राजधानी रियाद में। 2021 में होगी इटली में। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो आपको याद रखना है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 में भारत की राजधानी नई दिल्ली में आयोजित की जाएगी। तो इतने क्वेश्चन आपको याद रखना है। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जी ट्वेंटी में कौन-कौन से देश आते हैं। तो जी ट्वेंटी का पूरा नाम है ग्रुप ऑफ ट्वेंटी नेशंस और इसमें उन्नीस देश प्लस यूरोपियन यूनियन आता है। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जी ट्वेंटी में कितने देश आते हैं, तो उन्नीस प्लस यूरोपियन यूनियन। और ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जी ट्वेंटी में उन्नीस देश प्लस एक कौन सी संस्था आता है, तो आपको याद रखना यूरोपियन यूनियन। अब यहाँ पे मैंने लिख रखा है कि जी ट्वेंटी क्या है। तो जी ट्वेंटी एक इंटरनेशनल फोरम है, किसका, जो उस देश की सेंट्रल गवर्नमेंट है, जैसे अपने यहाँ आरबीआई है सेंट्रल गवर्नमेंट, और उस देश की जो गवर्नमेंट है यानी कि भारत सरकार और भारत की जो सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसी प्रकार 20 देशों का ये ग्रुप है। इसमें कौन-कौन से, 19 देश प्लस यूरोपियन यूनियन, ये हैं 19 देश जो कि जी ट्वेंटी के अंतर्गत आते हैं। और 2020 की जो समिट होगी वो होगी सऊदी अरेबिया में। सऊदी अरेबिया की राजधानी है रियाद और सऊदी अरेबिया की जो मुद्रा है उसका नाम है सऊदी रियाल। अब आपको एक रिपोर्ट याद रखना है जो कि सऊदी अरेबिया से रिलेटेड है। 2019 की एक रिपोर्ट आई है जिसका नाम है सिप्री रिपोर्ट। सिप्री का पूरा नाम है Stockholm International Peace Research Institute. इसके अनुसार पूरी दुनिया में 2018 में जो हथियार खरीदे गए हैं सबसे ज़्यादा सऊदी अरेबिया द्वारा नंबर वन में, और दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा 2018 में जो हथियार खरीदे गए हैं वो खरीदे गए भारत देश द्वारा। ये तो हो गई हथियार खरीदने की बात। अगर बात की जाए बेचने की तो 2018 में सबसे ज़्यादा जो हथियार बेचे हैं वो बेचे हैं अमेरिका देश ने, और दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा हथियार बेचे हैं रूस देश ने। तो इतने क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, नेपाल ने अपना पहला सफलतापूर्वक उपग्रह किस देश से लॉन्च किया है? तो नेपाल ने अपना पहला उपग्रह यानी कि सैटेलाइट लॉन्च किया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। अगर क्वेश्चन पूछा जाए नेपाल के पहले उपग्रह यानी कि सैटेलाइट का नाम क्या है, तो नेपाल ने जो अपना पहला सैटेलाइट लॉन्च किया है उसका नाम है नेपाली सैट वन। और उसी के समय यानी कि एक दो दिन बाद श्रीलंका ने भी अपना पहला उपग्रह लॉन्च किया था जिसका नाम था रावणा फर्स्ट। दो न्यूज आपको याद रखना है, नेपाल का पहला सैटेलाइट यानी कि उपग्रह है नेपाली सैट वन और श्रीलंका का पहला उपग्रह है रावणा फर्स्ट। भारत का जो पहला उपग्रह था वो लॉन्च किया गया था 1975 में जिसका नाम था आर्यभट्ट, और ये लॉन्च किया गया था सोवियत यूनियन, आज का रूस। तो ये इतना क्वेश्चन आपको याद रखना। इसके अलावा पूरी दुनिया का जो पहला सैटेलाइट था यानी कि उपग्रह था, उसका नाम था स्पुतनिक फर्स्ट और ये लॉन्च किया गया था 4 अक्टूबर 1957 में यून सोवियत यूनियन यानी कि आज का रूस। तो ये चार क्वेश्चन आपको याद रखना है। नेपाल का पहला सैटेलाइट नेपाली सेट वन, श्रीलंका का पहला सैटेलाइट रावणा फर्स्ट, भारत का पहला सैटेलाइट जो कि 1975 में लॉन्च किया गया था जिसका नाम था आर्यभट्ट, और पूरी दुनिया का पहला सैटेलाइट जिसका नाम है स्पुतनिक फर्स्ट जो कि लॉन्च किया गया था रूस द्वारा उस समय का सोवियत यूनियन उन्नीस सौ सत्तावन में। नेपाल की राजधानी है काठमांडू और यहाँ की जो मुद्रा है उसका नाम है नेपाली रूपी, और नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है के पी शर्मा ओली यानी कि खड़गा प्रसाद ओली, और नेपाल के जो प्रधान राष्ट्रपति हैं उनका नाम है विद्या देवी भंडारी। तो इतने क्वेश्चन आपको नेपाल से याद रखने हैं। अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, भारत का पहला यूपीआई एकीकृत व्यापक वित्तीय सेवा ऐप कौन बना है? तो क्वेश्चन ऐसा पूछा जा रहा है कि भारत का पहला यूपीआई कौन बना है जिसके थ्रू आप फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं और शेयर मार्केट में भी शेयर खरीद सकते हैं। तो ये भारत का पहला ऐप है जिसका नाम है ईटी मनी। ईटी मनी भारत का पहला इंटीग्रेटेड ऐप बना है जिसके सहायता से आप फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं और शेयर मार्केट में शेयर भी खरीद सकते हैं। इसके अलावा एक और आपको ऐप, ऐप याद, यूपीआई ऐप याद रखना है, महिंद्रा कोटक बैंक जो है, तो इसने ये कहा है अगर महिंद्रा कोटक बैंक का अकाउंट यूज करके कोई भी यूपीआई के थ्रू पैसा ले रहा है या दे रहा है, ट्रांजैक्शन कर रहा है, तो उसको शुल्क देना पड़ेगा। और यूपीआई के थ्रू शुल्क लेने वाला भारत का पहला बैंक जो बना है वो बना है महिंद्रा कोटक बैंक, और कोटक महिंद्रा बैंक जो है इसका मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, ये क्वेश्चन नंबर शायद 25 है। क्वेश्चन नंबर 25 ये है कि हाल ही में टाइम मैगजीन द्वारा 2019 के 100 प्रभावशाली लोगों की लिस्ट जारी की गई, तो आपको बताना है इसमें कितने भारतीयों को जगह मिली है। तो इसमें तीन भारतीयों को शामिल किया गया है। ये कौन से तीन भारतीय हैं? पहला तो इंडस्ट्रियलिस्ट मुकेश अंबानी, और धारा 377 के खिलाफ जो सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी उसकी वकील अरुंधति काटजू और मेनका गुरुस्वामी, ये तीन लोगों को टाइम मैगजीन के 2019 के सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों में शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। ये जो टाइम मैगजीन है अमेरिका की वीकली फाइनेंशियल मैगजीन है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और 2018 में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा गया था वो ये पूछा गया था क्योंकि 2019 में जो टाइम मैगजीन है, सॉरी 18 में ये बिक गई थी और इसको खरीद लिए थे सेल्स फोर्स डॉट कॉम एक कंपनी है उसके सीईओ। तो क्वेश्चन ऐसे पूछा गया था कि सेल्स फोर्स डॉट कॉम के सीईओ का क्या नाम है? ये है टाइम मैगजीन, और टाइम मैगजीन को 2018 में खरीद लिया था सेल्स फोर्स डॉट कॉम के सीईओ और फाउंडर मार्क बेनॉयफ ने। तो क्वेश्चन ऐसे पूछा गया था कि सेल्स फोर्स डॉट कॉम के सीईओ कौन है, तो उत्तर होगा मार्क बेनॉयफ। वर्तमान में जो टाइम मैगजीन है उसके मालिक जो हैं वो हैं मार्क बेनॉयफ, जो कि sales force dot com company के फाउंडर और सीईओ भी हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, किस शहर के सभी पेट्रोल पंप पूरी तरह से कैशलेस हो, हो गए हैं? तो ये हो गए हैं गुवाहाटी के, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। गुवाहाटी जो शहर है असम राज्य का शहर है और यहाँ के सभी जो पेट्रोल पंप हैं वो पूरी तरह से कैशलेस यानी कि डिजिटल हो गए हैं। अब आपको गुवाहाटी से दो न्यूज़ याद रखना। पहला, गुवाहाटी का जो रेलवे स्टेशन है भारत का पहला रेलवे स्टेशन है जो कि 100% सोलर पावर से चल रहा है। इसके अलावा जो गुवाहाटी रेलवे स्टेशन है भारत का पहला रेलवे स्टेशन है जिसको आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है। आईएसओ जो है इसका पूरा नाम है इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन और इसका मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। तो आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला भारत का पहला जो रेलवे स्टेशन है वो है असम का गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। इसके अलावा गुवाहाटी में अभी-अभी आसियान भारत युवा शिखर सम्मेलन भी आयोजित किया गया था और आसियान जो कंट्री है इसमें टोटल 10 देश हैं और आसियान का भारत मेंबर नहीं है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा गुवाहाटी में ही सीनियर नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 का संस्करण आयोजित किया गया। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए 2019 की जो नेशनल, अ, बैडमिंटन चैंपियनशिप है ये कहाँ आयोजित की गई, तो ये आयोजित की गई गुवाहाटी शहर में। इसमें पुरुषों में जो विनर थे वो थे सौरभ वर्मा, महिलाओं में जो विनर थी वो थी साइना नेहवाल। तो इतने क्वेश्चन आपको, अ, गुवाहाटी रा-, शहर से पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2018 में एडीबी बैंक ने सर्वाधिक ऋण किस देश को दिया है? एडीबी का पूरा नाम है एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसका मुख्यालय फिलीपींस की राजधानी मनीला में और इसके जो हेड हैं उनका नाम है ताकेहिको नकाओ, जो कि जापान देश के हैं। तो एडीबी बैंक ने 2018 में सबसे ज़्यादा जो लोन दिया है वो दिया है भारत को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ए, भारत। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 है, फेलोशिप ऑफ रॉयल सोसाइटी द्वारा फेलो के रूप में चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला वैज्ञानिक कौन बनी है? तो ये बनी है गगनदीप कांग। जो गगनदीप कांग है ये तमिलनाडु राज्य की एक डॉक्टर हैं और ये भारत से पहली महिला बनी है जिनको फेलो रॉयल सोसाइटी द्वारा फेलोशिप की उपाधि प्रदान की गई है। अब आपको पता होना चाहिए कि रॉयल जो फेलोशिप ऑफ रॉयल सोसाइटी है ये क्या है। तो लंदन में एक रॉयल सोसाइटी है जो कि कॉमनवेल्थ के जितने भी देश हैं उनमें से जो इंटेलेक्चुअल लोग होते हैं उनका एक फोरम है, ग्रुप है, उसी के द्वारा जो अवार्ड दिया जाता है उसका नाम है फेलोशिप ऑफ रॉयल सोसाइटी। तो फेलोशिप ऑफ रॉयल सोसाइटी में पहली भारतीय वैज्ञानिक जो महिला शामिल हुई हैं उनका नाम है गगनदीप कौंग, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। ये मैंने यहाँ पे लिख भी रखा कि फेलो रॉयल सोसाइटी क्या है, तो इसका मुख्यालय लंदन में, और ये जो कॉमनवेल्थ नेशंस हैं जिन पे कभी ना कभी इंग्लैंड ने राज किया था, उन देशों के जो जितने भी इंटेलेक्चुअल लोग होते हैं किसी भी क्षेत्र के, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के या डॉक्टर, उनका एक फोरम है यानी कि ग्रुप है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, किस देश में तैनात भारतीय शांति रक्षकों को संयुक्त राष्ट्र द्वारा पदक सम्मानित किया गया है? तो जो सीआरपीएफ के जवान थे ये तैनात थे दक्षिण सूडान में, तो वहाँ तैनात होने की वजह से वहाँ जो शांति मय आया उसकी वजह से यूनाइटेड नेशंस ने सीआरपीएफ जवानों को दिया है पदक यानी कि मेडल। तो ये किस राज्य में, देश में तैनात थे? तो ये तैनात थे दक्षिण सूडान में, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। दक्षिण सूडान यानी कि साउथ सूडान की राजधानी है जुमा, और जो सूडान देश है ये अलग देश है, इसकी राजधानी है खार्तूम। तो ये दो देश अलग अलग हैं, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, हाल ही में जारी रैंकिंग के अनुसार किस खिलाड़ी ने कि किस खिलाड़ी की विश्व कुश्ती में पूरी दुनिया में जो रैंकिंग है वो शीर्ष स्थान पे रही, यानी कि नंबर 1 रही। तो पूरी दुनिया में 65 कैटेगरी में जो नंबर 1 खिलाड़ी, शीर्ष पे खिलाड़ी रहे वो रहे बजरंग पुनिया, जो कि भारत के खिलाड़ी हैं, और बजरंग पुनिया जो हैं हरियाणा राज्य से हैं। तो आपको यहाँ से दो क्वेश्चन याद रखना, पूरी दुनिया में कुश्ती में 65 कैटेगरी में जो नंबर 1 रैंक है वो है बजरंग पुनिया की, जो कि हरियाणा राज्य से हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, किन दो देशों के बीच वरुण नौसैनिक अभ्यास का शुभारंभ किया गया? तो ये अभी अभी जो वरुण नौसैनिक अभ्यास है भारत और फ्रांस के बीच हुई। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कहाँ हुई, तो ये हुई भारत के राज्य गोवा में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। इसके अलावा आपको सभी नौसेना जो अभ्यास हैं ये पता होना चाहिए कौन किस देश के साथ होती है। तो भारत सिंगापुर के साथ करता है बोल्ड कुरुक्षेत्र, भारत रूस के साथ करता है इंद्र, भारत श्रीलंका के साथ जो सैन्य अभ्यास करता है उसका नाम है मित्र शक्ति, भारत बांग्लादेश के साथ करता है संप्रीति सैन्य अभ्यास, और भारत नेपाल के साथ करता है सूर्य किरण सैन्य अभ्यास। तो ये कुछ रिसेंट में जो सैन्य अभ्यास हुई हैं उनका एक विवरण है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, हाल ही में विश्व यकृत दिवस कब मनाया गया? यकृत को इंग्लिश में बोला जाता है लीवर। तो विश्व यकृत दिवस यानी कि वर्ल्ड लीवर जो डे जो है ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 19 अप्रैल को, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। इसके अलावा 18 अप्रैल को मनाया गया विश्व धरोहर दिवस, 14 अप्रैल को मनाया गया है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की जयंती, 22 अप्रैल को मनाया गया विश्व पृथ्वी दिवस। तो ये कुछ अन्य दिवस हैं जो कि अप्रैल महीना में मनाए गए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, चाइना में होने वाले अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू में कौन से भारतीय पोत हिस्सा लिए हैं? तो इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू जो चीन में आयोजित किया गया, इसमें भारत की तरफ से आईएनएस कोलकाता और आईएनएस शक्ति ये दो पोत गए थे, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। अब आपको पता होना चाहिए अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू क्या है। तो अभी अभी चीन की जो आर्मी है जिसका नाम है पीपल्स लिबरेशन आर्मी आर्मी, तो इसके 70 साल पूरे हुए थे। तो इसी की 70वीं जो एनिवर्सरी हुई थी, इसी के उपलक्ष्य में एक आयोजन किया गया था जिसका नाम था इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू, और ये हुआ था चीन के शहर क्वांगडिगो में। तो इसमें पार्टिसिपेट भारत की तरफ से जो गए थे पोत, उनका नाम था वो है आईएनएस कोलकाता और आईएनएस शक्ति। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, अब चीन से कुछ आपको अन्य क्वेश्चन बताते हैं। ये शायद मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। चीन की राजधानी रेननबी और युआन है, सॉरी मुद्रा रेननबी और युआन है। ये शायद मैं सभी बता चुका हूँ, तो आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, भारतीय व्यापार समुदाय के लिए यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात के ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका ये है, इनका नाम है रवि शास्त्री। रवि शास्त्री जो हैं पूर्व क्रिकेटर और वर्तमान में भारतीय क्रिकेट टीम के कोच हैं। इनको नियुक्त किया गया है यूएई में भारत के व्यापार, भारतीय व्यापार समुदाय के लिए ब्रांड एम्बेसडर, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अगला ये मैं भी बता चुका हूँ, जो रिसेंट में अप्रैल महीना में जितने भी ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं, तो इसका भी स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35, एग्जिम बैंक जिसको बोला जाता है export import bank of India, Hindi में बोला जाता है आयात निर्यात बैंक। तो भारत का जो आयात निर्यात बैंक है, एग्जिम बैंक है, ये किस देश को 267 मिलियन डॉलर का सुलभ ऋण प्रदान करेगा? तो ये देगा रवांडा देश को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ए। रवांडा जो देश है ये अफ्रीका महाद्वीप का देश है, इसकी राजधानी है किगाली और यहाँ जो मुद्रा चलती है उसका नाम है रवांडियन फ्रैंक, और रवांडा के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है पॉल कंगामे। एक क्वेश्चन और आपको याद रखना, क्वेश्चन 2018 में ये बहुत ज़्यादा पूछा गया था कि जब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रवांडा देश को गए थे तो पॉल कंगामे को कितनी गायें प्रदान किए थे? तो मोदी जी ने पॉल कगामे को 200 गायें गिफ्ट किए थे। तो ये नंबर आपको याद रखना है। और इससे मिलता जुलता दूसरा नाम है देश है जिसका नाम है युगांडा। तो युगांडा अलग देश है, रवांडा अलग देश है। ये रवांडा की राजधानी है किगाली और युगांडा की राजधानी है कंपाला। और युगांडा की जो मुद्रा है उसका नाम है युगांडन शिलांग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, ये शायद ये कौन सा क्वेश्चन हो सकता है, छत्तीस, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, हाल ही में किसके द्वारा voter turn out app launch किया गया? तो जो वोटर टर्न आउट ऐप है ये लॉन्च किया गया चुनाव आयोग यानी कि इलेक्शन कमीशन द्वारा। इसकी सहायता से आप इंस्टेंट पता लगा सकते हैं जिस दिन वोटिंग हो रही है कि कितने प्रतिशत कहाँ पे वोटिंग हुई। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। <coughs> सॉरी। इसके अलावा एक और ऐप आपको याद रखना है, C vigil app. C vigil app ये भी चुनाव आयोग द्वारा लॉन्च किया गया है। इसकी सहायता से चुनाव आयोग जो चुनाव हो रहे हैं उनकी पूरी संपूर्ण जानकारी और निगरानी रखेगा। तो ये दो ऐप आपको याद रखना है। इसके अलावा चुनाव से रिलेटेड एक और न्यूज़ मैं आपको बता दूं, जो साउथ इंडियन फिल्मों के एक्टर हैं जिनका नाम है कमल हसन। कमल हसन ने अपनी एक खुद की पार्टी बनाई जिसका नाम है मक्कल निधि मय्यम। और मक्कल निधि मय्यम पार्टी को चुनाव आयोग ने अभी-अभी बैटरी टार्च जो होता है इसको इनका सिंबल दिया है। तो ये इतना क्वेश्चन आपको याद रखना है। इसके अलावा मैं चुनाव से जितने भी क्वेश्चन रिलेटेड हैं करंट अफेयर के 30-35 जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाने वाला हूं, वो जरूर देखिएगा, क्योंकि इस समय चुनाव को माहौल है। तो उम्मीद करते हैं कि हर एग्जाम में 2-3 क्वेश्चन चुनाव से जरूर आएंगे। तो चुनाव से जो election based current affair question है इसका भी वीडियो आपको जल्द मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, किस बीमा कंपनी को आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है? तो ये मिला है अभी अभी चोल मंडलम इंश्योरेंस कंपनी को, जिसका मुख्यालय है मुंबई, चेन्नई में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। इसके अलावा एक इंश्योरेंस कंपनी जिसका नाम है जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। तो जनरल इंश्योरेंस कंपनी के जो चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उनका नाम है अलियस जी वैद्यान। तो अलियस जी वैद्यान को लंदन द्वारा freedom of city of London award दिया गया। तो ये भी आपको नाम याद रखना है, अलियस जी वैद्यान जो कि जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन की चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, इनको 2019 का freedom of city of London United Kingdom द्वारा अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, भारत के किस देश, भारत ने किस देश के, भारत किस देश में, किस देश के सहयोग से केन्या में कैंसर अस्पताल का निर्माण करेगा?
तो केन्या में भारत कैंसर अस्पताल बनाएगा जापान देश की सहायता से, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। केन्या जो देश है अफ्रीका महाद्वीप का देश है। यहाँ से आपको दो तीन क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला, केन्या देश की राजधानी नैरोबी, यहाँ की जो मुद्रा है उसका नाम है केन्यन शिलांग। और केन्या की राजधानी नैरोबी में यूएनईपी, जिसका पूरा नाम है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम, इसका मुख्यालय है। और केन्या के एक टीचर हैं जिनका नाम है पीटर तबाइची। पीटर तबाइची को 2019 का ग्लोबल टीचर अवार्ड दिया गया। तो ये इतनी न्यूज़ आपको केन्या देश से याद रखनी है। इसके अलावा दो तीन आपको कैंसर अस्पताल के नाम याद रखना है। पहला, होमी भाभा कैंसर अस्पताल, इसका इनॉग्रेशन किया है प्रधानमंत्री मोदी ने वाराणसी उत्तर प्रदेश में। इसके अलावा नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई है प्रधानमंत्री मोदी द्वारा झज्जर हरियाणा में। और एक कैंसर हॉस्पिटल है जिसका नाम है M N J cancer hospital, जो कि हैदराबाद तेलंगाना का है। इसका नाम आया था Guinness book of world record में। इसके अलावा भारत का सबसे अच्छा जो कैंसर अस्पताल माना जाता है वो माना जाता है टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल, जो कि मुंबई में है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39, किस ग्रह के उपग्रह पर तरल मीथेन की मौजूदगी का पता चला है? तो तरल मीथेन जो है ये शनि ग्रह के उपग्रह पे मिलने की मौजूदगी का पता चला है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40, ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम 2019 रैंकिंग में भारत की रैंक कितनी आई? तो भारत की जो रैंक आई है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम 2019 में वो आई है 17, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अब आपको याद रखना कि भारत की तो रैंक आई 17, इसमें नंबर वन देश कौन रहा? तो इसमें नंबर वन देश रहा अमेरिका, नंबर दूसरे पे रहा यूनाइटेड किंगडम, नंबर तीन पे रहा कनाडा। इसके अलावा अब आपको पता होना चाहिए कि जो startup ecosystem ranking ranking system है ये किसके द्वारा लॉन्च की गई या किसके द्वारा पब्लिश की गई। तो ये पब्लिश की गई स्टार्टअप ब्लिंक संस्था द्वारा। और इसमें भारत इसकी इसकी रिपोर्ट के अनुसार भारत में जो सबसे अच्छा शहर है स्टार्टअप के लिए वो है बेंगलुरु, दूसरे नंबर पे न्यू दिल्ली, तीसरे नंबर पे मुंबई। तो बेंगलुरु नंबर वन पे, न्यू दिल्ली नंबर दो पे, मुंबई नंबर तीन पे। स्टार्टअप के लिए भारत में ये तीन शहर सबसे अच्छे हैं स्टार्टअप ब्लिंक संस्था द्वारा। इसमें भारत की रैंक रही सत्रह और नंबर वन देश रहा अमेरिका। इसके अलावा एक और इंडेक्स आपको याद रखना है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, इसमें भारत की जो रैंक है वो है 140 और ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41, ट्विटर ने अपने भारत बाजार संचालन के लिए किसे प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो इनका नाम है मनीष महेश्वरी। मनीष महेश्वरी जो है ट्विटर इंडिया के हेड बने हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी।
इसके अलावा गूगल ने इंडिया बिजनेस के लिए जो हेड अभी अभी बनाया उनका नाम है मयूरी कांगो, जो कि बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं। ट्विटर कंपनी जो है इसके सीईओ हैं जैक डॉर्सी और व्हाट्सएप कंपनी के जो फाउंडर हैं वो एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको याद रखना, व्हाट्सएप कंपनी के फाउंडर हैं दो लोग, जैन कुम और ब्रायन एक्टन। इसके अलावा इंस्टाग्राम कंपनी के फाउंडर पूछा जाता है तो इंस्टाग्राम कंपनी के फाउंडर हैं दो लोग, केविन सिस्ट्रोम और माइक क्रिगर। तो इतने क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। फेसबुक कंपनी के फाउंडर और सीईओ हैं मार्क जकरबर्ग। अगला क्वेश्चन, किस कंपनी ने देश की डाक वितरण प्रणाली को बदलने के लिए भारतीय डाक के साथ साझेदारी किया है? तो भारतीय डाक को डिजिटलाइजेशन करने के लिए, उसके स्वरूप को बदलने के लिए टीसीएस यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विस ने भारतीय डाक के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43, हाल ही में 1 लाख करोड़ रुपए का वार्षिक राजस्व पार करने वाली भारत की पहली भारतीय रिटेल कंपनी बनी है। तो ये बनी है Reliance retail company. Reliance retail company Bharat की पहली रिटेल कंपनी है जिसका जो टर्नओवर है 1 लाख करोड़ प्रतिवर्ष पहुंच गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, रिलायंस रिटेल। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44, विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया गया? तो विश्व पुस्तक दिवस जो है ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 23 अप्रैल को, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। और विश्व पुस्तक दिवस को इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है, वर्ल्ड बुक डे या world book and copyright day या फिर इंटरनेशनल डे ऑफ बुक भी कहा जाता है। तो कोई भी नाम आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। इस साल का जो विश्व पुस्तक दिवस था इसका थीम था शेयर आ स्टोरी और इसको मनाया जाता है यूना यूनेस्को संस्था द्वारा। तो इतने क्वेश्चन आपको यहाँ से याद रखना है और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी, 23 अप्रैल। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, कैंसर प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2019 में कौन सा देश नंबर 1 रहा? तो कैंसर प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में ऑस्ट्रेलिया देश नंबर 1 पे रहा, नीदरलैंड नंबर 2 पे रहा, जर्मनी नंबर 3 पे रहा और इसमें भारत की जो रैंकिंग रही वो रही 19। और इस रिपोर्ट को जो जारी करने वाली संस्था उसका नाम है द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंसी यूनिट। तो इतने क्वेश्चन आपको यहाँ से पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46, टोटल हेल्थ सिक्योर गोल योजना की गोल योजना किसने शुरू किया है? तो टोटल हेल्थ गोल सिक्योर जो योजना है इसको शुरू किया गया है बजाज एलियाज इंश्योरेंस कंपनी द्वारा और बजाज एलियाज इंश्योरेंस कंपनी का मुख्यालय पुणे में और यह एक प्रकार की बीमा योजना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47, एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 कहाँ आयोजित की गई? तो एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 जो है ये आयोजित की गई चीन देश में, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए।
अब आपको पता होना चाहिए होना चाहिए कि चीन में कहाँ, तो चीन के वुहान शहर में। और इसमें महिला पुरुषों में जो जीते हैं एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019, उनका नाम है केंटो मोमोटा, जो कि जापान देश के हैं। और महिलाओं में जो जीती हैं उनका नाम है अकाने यामागुची, और अकाने यामागुची भी जापान देश की खिलाड़ी हैं। तो ये दो खिलाड़ियों के नाम याद रखना है, ये जीते हैं 2019 का एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है चीन के वुहान शहर में। अब आपको पता होना चाहिए एक और क्वेश्चन, कौन सा? एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2019, जिसको बोला जाता है हिंदी में एशियन भारोत्तोलक चैंपियन प्रतियोगिता 2019। तो एशियन भारोत्तोलक प्रतियोगिता जो है ये भी चाइना के चाइना में आयोजित की गई। चाइना में कहाँ? निंगबो शहर में। तो इतने क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। अगला question, question number 48, Santosh trophy 2019 को किसने जीत लिया है? तो संतोष ट्रॉफी 2019 को जीत लिया है सर्विसेज टीम ने। जो सर्विसेज टीम है ये इंडियन आर्मी के अंतर्गत एक टीम आती है, उसने जीत लिया है। संतोष ट्रॉफी जो है घरेलू फुटबॉल की सबसे प्रतिष्ठित ट्रॉफी मानी जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। और फुटबॉल से एक क्वेश्चन और आपको याद रखना, जैसे क्रिकेट में होता है भारत में आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग, उसी प्रकार फुटबॉल में खेला जाता है इंडियन सुपर लीग। तो इंडियन सुपर लीग जिसको बोला जाता है आईएसएल, इसको 2019 में जीत लिया है बेंगलुरु एफसी क्लब ने। अगला क्वेश्चन, हाँ ये तो था जो संतोष ट्रॉफी था, ये था घरेलू फुटबॉल की कप। अब मैं आपको बताता हूँ दो तीन कप जो कि क्रिकेट की कप है 2019 में किसने जीता। तो ईरानी कप जो कि क्रिकेट की कप है इसको जीत लिया है विदर्भ की टीम ने। रणजी ट्रॉफी 2019 को जीत लिया है विदर्भ की टीम ने। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2019 को जीत लिया है कर्नाटक की टीम ने। तो ये तीन ट्रॉफियां आपको याद रखना जो कि क्रिकेट की घरेलू ट्रॉफी हैं। अगला क्वेश्चन, असमानता यानी कि इनइक्वलिटी पर अध्ययन के लिए अमर्त्य सेन चेयर यानी कि अध्ययन पीठ की स्थापना की घोषणा किसने किया है? तो इस, इसकी घोषणा किया है लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स ने, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। अमर्त्य सेन भारत के एक अर्थशास्त्री हैं जिनको 1998 में नो इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर होगा 50। क्वेश्चन नंबर 50 ये है कि बजरंग पुनिया ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2019 में कौन सा पदक जीता? तो बजरंग पुनिया ने जीता था स्वर्ण पदक, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। और इससे पहले मैं एक और क्वेश्चन इससे रिलेटेड बता चुका हूं कि बजरंग पुनिया का 65 कैटेगरी में पूरी दुनिया में जो कुश्ती में रैंक है वो है नंबर 1। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई, तो ये आयोजित की गई चीन देश में। तो चीन में अभी बहुत सी प्रतियोगिताएं आयोजित की गई, आपको सभी पता होना चाहिए, जैसे एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप, एशियाई एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप, इसके अलावा एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप और इसके अलावा बहुत सी प्रतियोगिता आयोजित की गई। एशियाई रेसलिंग चैंपियनशिप, ये सभी चीन में आयोजित की गई हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51, किस देश ने रामायण के विषय पर विशेष डाक टिकट जारी किया है? तो रामायण के नाम पे एक जो विशेष डाक टिकट जारी किया गया, ये जारी किया गया इंडोनेशिया देश द्वारा, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी, ये है डाक टिकट जो कि इंडोनेशिया देश द्वारा जारी किया गया है। इंडोनेशिया जो देश है ये एशिया का एक देश है, इसकी राजधानी है जकार्ता, और जकार्ता और पलमबर्ग दो शहर हैं इंडोनेशिया के, जहां पे 2018 का एशियन गेम्स खेले गए थे। इंडोनेशिया के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है जोको विडोडो। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बावन, किस देश ने दुनिया के पहले फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट का सफल परीक्षण किया है? तो ये किया गया है रूस देश द्वारा, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। ये जो न्यूक्लियर पावर है ये पानी पे तैरता हुआ न्यूक्लियर पावर स्टेशन है और ये दुनिया का पहला ऐसा स्टेशन बनने वाला है जो कि रूस ने लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। रूस की राजधानी है मास्को। यहाँ के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है व्लादिमीर पुतिन और रूस की जो मुद्रा है उसका नाम है रशियन रबल रूबल। इसके अलावा रूस से एक और न्यूज आपको याद रखना है, रूस का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जिसका नाम है Order of Holy Apostle Andrew the First. ये नाम आपको नहीं याद रखना, बस आपको ऐसे याद रखना है कि जो रूस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है ये दिया जाएगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। इसके अलावा जो यूएई का हाईएस्ट अवार्ड था जायद मेडल, ये भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया जाएगा। इसके अलावा 2018 में चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड भी नरेंद्र मोदी को दिया गया। सियोल शांति पुरस्कार भी नरेंद्र मोदी को दिया गया। फिलिप कोटलर प्रेसिडेंशियल प्राइज भी नरेंद्र मोदी को दिया गया। तो इतने अवार्ड मोदी जी को 2018 और 19 में दिए गए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरपन, किस देश में डब्ल्यू एच ओ द्वारा विश्व के सबसे एडवांस मलेरिया के टीके का पहला परीक्षण किया गया? तो ये किया गया है मलावी देश में, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। मलावी जो देश है ये अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। अब आपको पता होना चाहिए कि जो मलेरिया दिवस है ये कब मनाया जाता है, तो प्रतिवर्ष 25 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस। और इस साल की जो थीम थी उसका नाम था, वो थी zero malaria start with me. Zero malaria start with me इस साल का विश्व मलेरिया दिवस का थीम था, यानी कि विषय था। और 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस पे दुनिया का सबसे एडवांस जो मलेरिया का टीका है वो लॉन्च किया गया पहली बार डब्ल्यू एच ओ द्वारा मलावी देश में। इसके अलावा एक क्वेश्चन और आपको याद रखना, भारत का जो लक्ष्य है वो लक्ष्य है 2030 तक भारत से मलेरिया को ख़त्म करना। इसीलिए भारत ने एक अपना खुद का इनिशिएटिव लॉन्च किया जिसका जिसका नाम है मेरा इंडिया। मेरा इंडिया का पूरा नाम है मलेरिया एलिमिनेशन रिसर्च अलायंस, यानी कि मलेरिया से रिलेटेड जितने भी लोग काम करेंगे उसका एक फोरम बनाया गया है और उसका नाम लिख रखा गया है मेरा इंडिया। तो मेरा इंडिया का फुल फॉर्म है मलेरिया एलिमिनेशन रिसर्च अलायंस और इसको शुरू किया गया है आईसीएमआर द्वारा। आईसीएमआर का पूरा नाम है Indian Council of Medical Research, जिसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54, कलकत्ता खेल पत्रकार क्लब द्वारा सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया पूर्व क्रिकेटर झूलन गोस्वामी को, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। झूलन गोस्वामी जो हैं पश्चिम बंगाल के नदिया जिले से हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है नदिया एक्सप्रेस। मिताली राज ये राजस्थान से हैं, स्मृति मंधाना ये मुंबई महाराष्ट्र से हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55, हाल ही में पहली बार महिलाओं को जवानों के रूप में शामिल करने की प्रक्रिया किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है इंडियन आर्मी द्वारा, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। इससे पहले इंडियन आर्मी यानी कि भारतीय सेना में महिलाओं को सिर्फ अधिकारी अधिकारियों यानी कि ऑफिसर के तौर पे नियुक्त किया जाता था, लेकिन अब इंडियन आर्मी ने कहा है कि वो अब महिलाओं को सैनिकों यानी कि जवानों के रूप में भी शामिल करेगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। वर्तमान में हमारी जो इंडियन आर्मी है उसके जो हेड हैं, चीफ हैं, उनका नाम है जनरल बिपिन रावत। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छप्पन, मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई के विरुद्ध यौन शोषण के मामले की जांच करने के जांच करने के लिए एक टीम गठित की गई है, तो आपको बताना उस टीम के हेड कौन होंगे, यानी कि उस पैनल के का नेतृत्व कौन करेंगे। तो ये तीन लोगों की टीम बनाई गई है, कौन कौन है? जस्टिस इंदु मल्होत्रा, जस्टिस इंदिरा बनर्जी और इसके जो हेड होंगे वो होंगे जस्टिस ए के जस्टिस एस ए बोबडे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी। आपको पता होना चाहिए कि रंजन गोगोई जो हमारे मुख्य न्यायाधीश हैं, इनके खिलाफ एक महिला ने यौन शोषण का आरोप लगाया था, तो उसी की जांच के लिए एक समिति का गठन किया गया तीन लोगों की, जिसके हेड होंगे जस्टिस एस ए बोबडे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तावन, किस बैंक द्वारा भारत का पहला ग्रीन कार लोन शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है एसबीआई बैंक द्वारा। एसबीआई का मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र में और इसके जो चेयरमैन है उनका नाम है रजनीश कुमार। और एसबीआई का एक ऐप आपको याद रखना जिसका नाम है योनो ऐप। तो योनो ऐप जो है ये एसबीआई का ऐप है और इसकी जो ब्रांड एम्बेसडर है उनका नाम है स्वप्ना बर्मन।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये दिया गया है राणा दास गुप्ता को, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है सी, ये है राणा दास गुप्ता। अगर क्वेश्चन पूछा जाए राणा दास गुप्ता को रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार किस किताब के लिए दिया गया, तो इनका एक उपन्यास आया था जिसका नाम था सोलो, तो सोलो के दिया के लिए दिया गया है राणा दास गुप्ता को रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार 2019। इसके अलावा एक और आपको पुरस्कार याद रखना है, ये तो हो गया साहित्य के क्षेत्र में, और रविंद्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार सामाजिक उपलब्धि के क्षेत्र में भी दिया जाता है, तो ये दिया गया है जापान के व्यक्ति ओहेई सासाकावा को, ये भी नाम आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59, एशियाई स्नूकर टूर खिताब 2019 किसने जीत लिया है? तो ये जीत लिया है भारत के खिलाड़ी पंकज आडवाणी ने, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। ये आप जो देख रहे हैं फोटो, ये हैं पंकज आडवाणी जो भारतीय स्नूकर खिलाड़ी हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60, एशियाई बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2019 में अमित फोंगल और पूजा रानी ने कौन सा पदक जीता? तो अमित फोंगल और पूजा रानी इन दोनों ने जीता था स्वर्ण पदक, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। अमित फोंगल और पूजा रानी ये दोनों जो खिलाड़ी हैं ये हरियाणा राज्य से हैं। अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप है ये कहाँ आयोजित किया गया? तो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप जिसको इंग्लिश में बोला जाता है एस, तो ये आयोजित किया गया बैंकॉक देश में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, स्वर्ण पदक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61, पुरुषों के ओडीआई इंटरनेशनल क्रिकेट मैच में अंपायर का अंपायर बनने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो ओडीआई मैचों में पहली महिला अंपायर बनने वाली जो बनी है उनका नाम है क्लेयर पोलोसाक, जो कि ऑस्ट्रेलिया देश की महिला हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, ये है क्लेयर पोलोसाक जो कि ऑस्ट्रेलिया देश से हैं। जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है उसका नाम है आईसीसी। आईसीसी का पूरा नाम है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और इसका मुख्यालय दुबई में। और आईसीसी के जो चेयरपर्सन है वो एक भारतीय हैं जिनका नाम है शशांक मनोहर। आईसीसी के जो सीईओ हैं वो भी एक भारतीय जिनका नाम है मनोज साहनी और इसका मुख्यालय दुबई यूएई। और भारत में जो क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है उसका नाम है बीसीसीआई और बीसीसीआई का मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62, आरबीआई ने किस रुपये कि, आरबीआई ने नई सीरीज का कितने रुपए का नया नोट जारी करने की घोषणा की है? तो आरबीआई नया नोट चलाएगी 20 रुपए का। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बी। ये है आरबीआई द्वारा नया नोट जो कि 20 रुपये का आने वाला है। अब आपको यहाँ से तीन क्वेश्चन पता होना चाहिए। पहला, इसका डायमेंशन क्या होगा, साइज क्या होगा? तो इसका डायमेंशन होगा 63 इंटू वन ट्वेंटी नाइन एम एम और इसका जो कलर होगा, बेस कलर होगा ग्रीनिश येलो, और इसके बैक साइड पे जो चित्र होगा वो होगा मोटिफ ऑफ एलोरा केव, यानी कि एलोरा गुफाओं का चित्रण होगा इसके बैक साइड में। तो ये तीन क्वेश्चन आपको याद रखना है। आरबीआई जो है इसका मुख्यालय है मुंबई में और ये भारत का सेंट्रल बैंक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63, हाल ही में पुंगम कन्नम का निधन हो गया, ये कौन थे? तो पुन्नम कंगन, कन्नम जो हैं भारत के पूर्व फुटबॉलर थे, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए। और दुनिया के जो सबसे प्रतिष्ठित फुटबॉलर हैं जो कि ब्राज़ील के हैं, जिनका नाम है पेले, और पेले और जो पूनम कन्नम है ये भारत के खिलाड़ी हैं और इनको कहा जाता था भारत के पेले। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ए, पूर्व फुटबॉलर। तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। ये हैं थे अप्रैल महीना के प-, प-, महीने का पार्ट टू, जो कि top 200 current affair question का था। तो अगर आप पार्ट वन और पार्ट दो दोनों वीडियो अच्छी तरीके से देख लेते हैं तो आपके जो टोटल क्वेश्चन है 200 से ज़्यादा तैयार हो जाएंगे। अब आपके लिए क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, किस देश ने दुनिया के पहले फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट का सफल परीक्षण किया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में कुछ आपको नया सीखने को मिला होगा और आप कोई भी एग्जाम देने जाएं तो उसके लिए भी ये हेल्पफुल होगा। और इसमें 90 टू 95 जो क्वेश्चन है, हम ऐसा क्वेश्चन बनाए हैं कि ये ज़रूर आएंगे। तो अगर हमारा पीडीएफ खरीदना चाहते हैं पिछले छः महीने का, तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप खरीद सकते हैं। इसमें जो टोटल क्वेश्चन है वो है 300 और ये सभी क्वेश्चन पिछले छः महीना यानी कि नवंबर 2018 से लेकर 30 अप्रैल 2019 तक हैं। अगर आपको पीडीएफ खरीदने के बाद कोई प्रॉब्लम आती है या फिर पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो रहा तो आप हमको इस मेल आईडी पे या फिर इस WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। एक बात और आपसे रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि अगर अभी तक हमारा चैनल exam forum अकेडमी को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और मेरा जो Daily current affairs का वीडियो है सुबह पाँच बजे आता है, तो अगर आप उसको नहीं देखते हैं तो उसको जरूर देखिएगा। So finally thanks for watching and good luck for your exam.